यह वन प्लस नाइन प्रो जिसका वीडियो मैंने दिया था यह मेरा बाइक या यूनिट है और यह वन प्लस की अब तरफ से आ चुका हमारे पास वन प्लस नाइन आर और फोर राकेश जैन दोस्तों क्या हाल है मेरा नाम राकेश कली इसकी पहली सेल है तो सोचा एक वीडियो तो सबसे पहले आपको दे दिया जाए पहला पहला इंप्रेशन जो है मेरा यहां पर आगर आप देखोगा न प्लस नाइन प्रो उन बोक्स किया था बोक्स के अंदर सब कुछ मिलता ह है और यहां पर 65 वोट का चार्जर भी मिलता है अब जैसे मैंने का नाइन प्रो में यूज़ कर रहा हूं तो जैसे किसी फोन को इनिशली बाहर निकाला जाता है यह काइंड ओफ देखने में लगता है नाइन प्रो जैसा है आपको क्योंकि आप तो वीडियो में देख रह गया था जो कोलैब था नाइन आर के साथ नहीं है पहला डिफरेंस तो यह और दूसरी बात यह भी है जो नाइन आर है नो ज्यादा है ज्यादा है ज्यादा लाइट वेट है और कैमरा के ले आउट वगरा वो ज्यादा एक लगता है कि नाइन प्रो में थोड़ा अलग से देता है और फ्रेम का डिजाइन वगरा जो नाइन प्रो का अलग फील होगा आपको और जाहिर जिवादा रेट का डिफरेंस है तो यह छोटे-छोटे डिफरेंसी है यहाँ पे शायद आपको सीमिलर लग रहा हो बट दोनों फोन काफी डिफरेंट है एक दूसरे से एंड पता हो आपको कौन सा ज्यादा बढ़िया लगता वैसे यह भी अच्छा है बट यस अगर यह मैट फिनिशन होता है फिंगर पिंट वगरे निशान कम पढ़ते हैं बट हाँ वन प्लस 80 याद है काफी सारे जो स्पैसिफिकेशन वो बिल्कुल उससे मैच करते हैं यहाँ प क्योंकि 865 प्लस का जो मैक्सम क्लोग स्पीड है 3.1 GHz से इसको 3.2 कर दिया है बाकी सब सेम है और अगर आपको पता होगा कि 865 काफी ज्यादा स्टेबल प्रोसेसर रह चुका है तो 870 का क्या हाल है OnePlus के अंदर क्योंकि मैंने जब 888 प्रोसेसर का टेस्ट दिखाया था आप पर 888 यानि कि OnePlus 9 Pro से क्योंकि 9 Pro में मैंने बताया था आपको कि brightness लो कर देता है थोड़ी देर बाद recording करने के बाद temperature गेन होने के बाद मैं सुचा यहाँ देखते कैसा है तो यहाँ पर मैंने जब recording करा 4K पर तो यहाँ पर एक टाइम बाद OnePlus 9 Pro में मैसिज आ चुका है कि और उनों का temperature almost similar है बट फिर भी 9R ज्यादा बहतर तरीके से आपको जो output दे रहा है ऐसा नहीं कि आप video record नहीं कर सकते फोटो क्लिक नहीं कर सकते जो मैंने इनिशली टेस्ट किया और इनिशली मैंने एक और चीछ टेस्ट किया मैंने बताय था 9 Pro में जब temperature gain हो जाता है तो UI म frame drop notice होने लगते हैं बट 9R में ऐसा नहीं है 9R में frame drop नहीं 120 है ज्यादा smooth feel हो रहा है इवन 9 pro को एक न साड़े 400 MB के असपास update मिला था जबकि अभी 9R को update नहीं मिला हुआ है और 5G का लेकिन सिर्फ एक band मिलता है और इसके बारे में किसी को नहीं पता future में क्या ये band बढ़ा पलो आप वोची सोचो एंड में टार्गेट वन प्लस का performance पे होता है वो यहां पर भी किया गया जो कि oxygen के साथ मिलके कमाल का experience देने कोशिच करता है और यहां पर भी 120 है 6.5 इंच के एक full HD plus amulet panel के साथ और display काफी ब्राइट है इंडोर आउट डोर यहां पे कोई दिक्कत को देखने को नहीं मिलेगी एक पॉइंट जो डे टुडे लाइफ में आपको फरक दिखा सकती हाला कि परसंद के उपर है लेकिन जो मुझे दिखा OnePlus 9R में जो fingerpin position है वो मुझे ज्यादा perfect position पे लगी और जो 9 pro थोड़ा ज्यादा नीचे है ज्यादा comfortable है 9R वाला अब आ जा से क्या होता है जब आप photos click करते हो तो यह portrait mode में क्या करता है 2x zoom करता है main camera से ताकि background में depth अच्छा है लेकिन क्यूंकि 2x हो जाती फोटो तो हलका सा soft हो जाएगी फोटो अगर यही टेली फोटो होता ना तो daylight में और अच्छी फोटो आती बट यह सॉट्रे का जूश करता है बट 4K 60fps पर जब रिकोर्डिंग करते हो ना तो वह सिरफ पाच मिनट की रिकोर्डिंग कर सकता है maximum वहां पर वीडियो खुद रुख जाएगी दुबारा आपको रिकोर्ड करना पड़ेगा लेकिन 4K 30fps या फिर full HD 60 30 यहां पर कोई रुकावट नहीं है I don't know क्यूं ऐसा ह है वैसे सरी था हूं तो पता है मुझे क्यों ऐसा था कि फोन का जो टेंप्रेचर है वो ज्यादा जाए ना थोड़ा कंट्रोल किया जा सके बट प्रोसेसर काफी कैपबल है और दोनों में एक और फराग है कि आप रिकोर्डिंग करते टाइम तो अल्ट्रा वाइड अंगल लेगा हना कुछ ऐसा होता है सेम जैसे कि सल्फी कैमरे में भी आपको फूल एच्टी सिफ 30 fps मिलता है नाइन आर में जबकि नाइन प्रो में 60 fps एंड फाइली कैमरा क्वालिटी की बात करें तो यह अल्ट्रा वाइड एंगल फोटो है यह है में कैमरे की फोटो यह है और ट टार्गेट जैसे वन प्लस का टार्गेट क्या था यहां पर कोई कैमरे मुझे मेजर इंप्रूमेंट नहीं देखी वन प्लस 80 के कमपैरिजन में तो यह एक पफॉर्मेंस लेटेड फोन मान सकते हो इसको ना आप लाइक एवरेज बेस्ट वाला नहीं एक दम इस रेट में तो आप यह कह सकते हो कि यह वन प्लस 80 है नए कैमरा ले आउट के साथ और एंडुएड 11 के साथ और थोड़े से कम प्राइज के साथ क्यूंकि अभी भी एटी ना 43 के असपास मिल रहा है विदाउट ओफर की बात कर रहा हूं और इसका जो रेट है 8128 चालिस हजार और 12256 44,000 और 8128 ज्यादा वैल्यू फॉर मनी रहेगा उन लोगों के लिए जिनको ओक्सीजन और इसकी गुड़नेस और परफोर्मेंस पर ज्यादा टार्गेट करते है नोट इसपैसली फूर कैमरा लवर्स बाकी और कुछ जानना चाते है तो कमेंट जरू करना तो यह था 1 प् आपको वीडियो प्रसंद आई होगे वीडियो प्रसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरू करना चैनल को मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में